Hello friends, welcome back to my channel. आज जो नोटिफिकेशन डिस्कस करने वाले हैं, इस नोटिफिकेशन में हम लोग सारी चीज़ें देखेंगे, राइट। और यदि आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको ऑन टाइम गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन मिलते रहे। क्योंकि मैं इस चैनल पे पर डे वन या टू गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन अपलोड कर ही देता हूँ, तो इससे आपको अच्छी खासी बेनिफिट्स मिलने वाली है, राइट। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन को। आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जो है आपका राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार में आई हुई, राइट। और इसमें अच्छी खासी वैकेंसीज है, आप यहाँ पे देख सकते हो। टोटल वैकेंसी इसमें 8,853 वैकेंसीज है, राइट। और यहाँ पे जो है आपका कैटेगरी वाइज वैकेंसीज को फैक्टर कर दिया गया है और ये वैकेंसी आपका जो है ए एन एम प्रोफाइल के लिए निकाली गई है, राइट। और इसमें सैलरी आपका जो है 11,500 तक की सैलरी होगी और इसमें क्वालिफिकेशन आपका डिप्लोमा होना चाहिए टू ईयर का आपका जो है यहाँ पे ए एन एम में, राइट। और यहाँ पे जो A N M training institute से होना चाहिए। और यहाँ पे जो है इसमें आप देख सकते हो आपका जो है registration of candidate from Bihar nurse registration council shall also be necessary, right. तो यहाँ पे जो है बिहार नर्स रजिस्ट्रेशन काउंसिल में आपका रजिस्टर्ड होना चाहिए, ये नेसेसरी है, राइट। और यहाँ पे हम लोग एज देख लेंगे, तो एज आप यहाँ पे दे सकते हो अनरिजर्व या ई डब्ल्यू एस के लिए इसमें जो है थर्टी सेवन ईयर मैक्सिमम होगा, ये मेल के लिए है। और फीमेल के लिए यहाँ पे जो है फोर्टी ईयर मैक्सिमम होगा एज। और बी सी और एम बी सी के लिए यहाँ पे मेल एंड फीमेल कैटेगरी के लिए फोर्टी ईयर मैक्सिमम होगा। और जो student S C S T male and female category में है, right, S C S T category में है और मेल एंड फीमेल के लिए फोर्टी टू ईयर मैक्सिमम होगा। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे इसमें जो है आपको जो है इस वेबसाइट पे जाके फॉर्म फिल करना है। और यदि आपको फॉर्म फिल करने में कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे इसका इंपॉर्टेंट डेट। तो आप देख सकते हो यहाँ पे फॉर्म फिल करने का स्टार्टिंग डेट आपका फर्स्ट जुलाई है और लास्ट डेट आपका जो है ट्वेंटी वन जुलाई है, राइट, ट्वेंटी वन जुलाई। टोटल आपके पास जो है यहाँ पे ट्वेंटी डेज फॉर्म फिल करने के लिए हैं, तो आप अच्छे से फॉर्म फिल कीजिए। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे इसमें जो है आपका फ़ी कितना होगा, अप्लीकेशन फ़ी। तो आप यहाँ पे दे सकते हो U R E W S B C M B C वाले के लिए जो मेल मेल स्टूडेंट है उसके लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ और फीमेल के लिए यहाँ पे जो है आपका two hundred fifty rupees application charge होगा। और जो student S C S T और बिहार डोमिसाइल सर्टिफिकेट वो इंक्लूड करेंगे फॉर्म में, उसके लिए जो है यहाँ पे two hundred fifty rupees male and female के लिए है, राइट। और डिसेबिलिटी कैंडिडेट के लिए भी सेम है, आप यहाँ पे दे सकते हो, राइट। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका सिलेक्शन प्रोसेस, राइट। तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपका जो है यहाँ पे सीबीटी टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हंड्रेड नंबर का होगा, इसके बेसिस पे सिलेक्शन होगा, राइट। इसमें कोई भी एकेडमिक क्वालिफिकेशन से नंबर नहीं ऐड होगा और ना ही इंटरव्यू होगा, राइट। और और यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में हम लोग देख लेते हैं तो आपको जो है यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म आपका जो है प्रिंट आउट करके देना होगा एंड then जो आप फिल कीजिएगा, राइट। और यहाँ पे जो है आपको पांच पासपोर्ट साइज फ़ोटो रिसेंट होना चाहिए और यहाँ पे जो है आपका identity proof like Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter I card, passport, right. और यहाँ पे जो है आपका डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे जो है आपको all education qualification marksheet या डिग्री ट्वेल्थ टेंथ ये सारी चीज़ों की आपको देना होगा, ग्रेजुएशन का जो भी है आपके पास क्वालिफिकेशन, राइट। और यहाँ पे जो है और यदि आप पहले कहीं जॉब कर रहे हैं तो आपको जो है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देना होगा और यहाँ पे जो है सैलरी स्लिप भी आप दे सकते हो यदि आपके पास है तो, राइट। और और इस नोटिफिकेशन में कुछ नहीं है, राइट। और यदि आपको इस नोटिफिकेशन में कोई भी डाउट होता है फॉर्म फिल करने में हो या इस नोटिफिकेशन के बारे में, तो आप कमेंट कर सकते हो, राइट। तो thank you for watching this video.